नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है आज के यह वीडियो आप शबी के लिए बहुत ज़्यादा महत्पुन और बहुत ज़्यादा खाश रहने वाली हैं इसलिए दोस्तों आप इने बिल्कुली मिश्णा करें और शुरू से लेकर अंत तक दिखेगा कि दोस्तों आज के इस जिवन काल में लोग जो हैं एक दुश्यादे को देखकर बहुत ज़्यादा जल रहे हैं जिया दोस्तों आप शावने वाले से ज़्यादा अच्छा कमाने लगे कुछ अच्छे कारी उनसे करने लगे तो दोस्तों उनकी नजरों में तो आप करने आप जूर सो आपके पेशा directly बेजिए आपके रुत्वयें को देख कर बरदास नहें लए शबसे बड़ाआ हाथ है वही आपको उश्यबल बना रही है जिसके कारण दोस्तों बहुत ही आप आगे तक निकल रहे हैं जे दोस्तों आपको बिता दे बुरी नजर वाले आपको नीचे करने की कोशिश में लगे हुए हैं जे दोस्तों आपको उनसे कोई लेना देना नहीं है लेकिन दोस्तों लोगों को आप से लेना देना है आपको वो चैन से जीने ने देंगे कि दोस्तों आपकी शफलता उनके दिल दिमाग पर उनके आँकों में खटक रही है दोस्तों आपको बिता दें कि कुछ लोग इतने पागल हो जाते हैं कि आपको बरबात करने की वह कश्मे तक खा लेते हैं जे दोसों हम खुश रहे या ना रहे लेकिन हम आपको खुश रहने नहीं देंगे एशी कश्मे तक खा लेते हैं दोसों हमारी भगवान शिर्विन्दी है कि आपको एशी लोगों से बचाए जे दोसों आगे इस वीडि आप से जलते हैं वे आपकी जोनकाल से वाकर ही दूर हो जाएंगे और आप उन्हें से मुक्ति पाएंगे जे दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यदा महत्पन होंगी आप इन्हें अन्त तक दिखेगा तो चली दोस्तों बात करते हैं दोस्तों आप लोगों के करम भाव और शौमी भाव का जो भगवान है श्री शनिदेव हैं जे दोस्तों और इसलिए इस राशी के शब्से लग्की दिन शनिवार और मंगलवार रहते हैं जे दोस्तों आपको बता दें कि इस दिन और आप कोई भी काम शुरू करेंगे तो द आशी की ही एक एशी खाश्यत है आपको दिखावा करना बिलकुल भी पशन नहीं आता जिया दोस्तों आप लोग जो है दिखाव में नहीं आते हैं और नहीं दिखावा करते हैं और दोस्तों इसका एक रीजन यह भी है कि जब भी आप बहुत खुश होते हैं और दोस्तों आप लोग जो है जादा दिखावा और खुशी जाहिर नहीं करते इस विशादे दोस्तों आपको बता दी कि आप लोग अपने वैभार में बहुत ही मंदार रहते हैं इसलिए शारी गर्ष जो है आपकी नेचर को पशंद करती है और आपको एशी लग्यां भी पशंद है जो दोस्तों आपको बता दे कि आप लोग दूसरों को पहले खुश रखते हैं फिर अपना खुशी देखते हैं चाहिए आपके उपर कितना भी टेंशन और कितना भी चिंता हैं क्यों नहों आपका वैवार सभी को बहुत ज़्यदा पशन होते हैं और सभी लोग आपके उपर बहुत जल्दी एक आकरशित होते हैं ये दोस्तों आप लोग मुद्दिवान होने के शाथ साथ पहवार कुशल भी होते हैं एक बात आपकी और है कि आप जब भी दुखी होते हैं तो दोस्तों आप लोग किशी जबी अपने दुख का कारण जल्दी नहीं बताते आप अपनी अपना जो दुख है जल्दी किसी से भी सेर या पिरियों के साजा नहीं करते हैं और चुप चाप आप अकेले बेट कर अपना आशु बहाते हैं दोस्वों आप हमें कमेंट करके बताईएगा कि दोस्वों ये जो बाते हम आपको बता रहे हैं क्या या सच है या पिर नहीं दोस्वों कमेंट करके आप अपना नेचर जरूर बताईएगा और दोस्वों इसके शाद हम आपको बता दें कि बहुत बार आपके शादेशा हुआ है कि आपको अपने ही लोग बहुत ज़्यदा दुख पहुंचाते हैं जिया दोस्तों यानि कि आप लोगों को अपने करीबी लोग ही जो है वो ज़्यदा तर कश्ट देते हैं दोस्तों एक बात पर गौर करिएगा कि बाहर की लोगों से तो आप निकटने पढ़ लेंगे बाह करते हैं आपके शाथ ऐसा अक्षर देखा गया है आपका बहुत बार अपमान विवा है आपकी मान श्रमान को अपने ही लोगों ने बहुत बार ठेज पहुंचाई है लेकिन दोस्तों आज हम आपशी एक शवाल कर रहे हैं जो आपके शाथ हो रहा है आकिर आपके शाथ होता अगर हां तो दोस्तों कब तक होता रहेगा आकर कब तक यह जालिम दुनिया आपका फाइदा उठाते रहेगी आपको धोखा कब तक मिलता रहेगा जिया दोस्तों आकर कब तक आपकी इमोशन की आपकी फिलिंग की कदर नहीं होती आपके जियून में अभी तक आपको वाश शामना करना पड़ता है आपका हर काम शंगर्ष यही पूरा होता है आपको जो चीज प्राप्त हुई है वह भी बहुत शंगर्ष और आपकी कड़ी मेहनत से ही आपको प्राप्त हुई है दोसों आपने किशी से भी अपने किशी से भी यह चीजें नहीं मांगी है कोई भी ख जो भी शफलताएं हैं उन्हें हाशिल किये हैं लेकिन दोस्तों फिर भी यह दुनिया आपकी शफ़ावनों की कदर नहीं करती और दोस्तों आपको थोड़ी शफलता क्या मिल जाती है कि यह दुनिया आप से जनने लगती है आपको नीचे गिराने की कोशिज करने लगती है पिछले कुछ शालों शेह आपकी आर्थिक सिती में भी भरी गिरावट आई है, जिए दोस्तों आपको बिता दी कि आपका जीवन मानो पूरी तरह शेह बिखर गया है। जिए दोसु आप इनके बारे में अच्छी तरीके से जानते हैं, जिए लोग अंदर शेह आप शेह नफरत भी करते हैं, जिए दोस्तों आप लोग जो होते हैं वो बहुती शाफ दिल के होते हैं। जें दोस्तों, आप लोगों की जो भी बात होती है, वो बिल्कुल ही शाप-शाप मुझ पर होती है, लेकि दोस्तों, आप उपने दिल में कोई भी पाप नहीं छुपाते हैं, जें दोस्तों, अपने अंदर दिल में आप कोई भी बात नहीं रखते, और इसी वैवार के चलत लोग आपको अंदर ही अंदर पशन नहीं करते दोसों, मैं आप शी कहना चाहूँगा कि आप यué आदत को बिल्गुल भी ना बदलें, दुरी लोग चाहे किसी तरह हो लेकिन दोस्तों आप उपनी आदत बिल्कुल ना बदलें, कि considering दोस्तों आपकी यही आदत आपको लोगों से अलग बनाती है। आप पर हमेशा से लोग अलग अलग इंजाम भी लगाते हैं। आपने जिसको अपना मान शमान दिया है। उन्होंने ही आपको टाइम टाइम पर शात छोड़ा है। दोस्तों, आप हमें कमेंड में बताइएगा क्या मैं गलत बोलाओं. आपने जिनका भी शाथ दिया है. आज वो आपके शाथ खड़ा है. क्या? वो आपको पुझता है. क्या? वो आपकी मुश्किल समय में आप से कंद। मिला कर खड़ा है. क्या? जिन दोस्तों इन शभी का जबाब मिलेगा नहीं दोस्तों आप बिल्कुल भी निराश ना हो दिल छोटा ना करें आपको हम बता दें कि आपके लिए जो आने वाला शमय होगा दोस्तों गरहों की गोचर की सिद्धी के शाथ बहुत यह अच्छा रहने वाले हैं और आने वाले शमय में आपका भी कर चैंज होने वाली है जिसे दोस्तों आपकी जुनकाल में खुशियां ही खुशियां रहने वाली है जिया दोस्तों हम आपको बता दें कि बगवान शिंदेव का शिरबाद अब आने वाले शमय में आपके उपर पढ़ने वाले हैं एक बात यह भी है दोस्तों ने आप ज जरूर ध्यान से सुनिएगा कि बगवान शिंदेव नियाय की देवता है जो लोग अनियाय करते हैं बगवान शिंदेव उन्हें कतई जहर वाले शाजाएं देती है जिनोंने भी आपके इशात गलत किया है जिनोंने भी आपका अपमान किया है और दोसों जिनोंने भी आपक का हिशाब बगवान शिर्देब अविश करेंगे आपको इशिप इतना करना है कि आपको इशा लोगों से दूरी बना कर रखने है जिहां दोस्तों इस बात को आप जरूर ठान लें कि आपको इशे लोगों से बात बिल्कुल भी नहीं करनी है हो शके तो आप इन शे अपना रिस्ता ही तोड़ दें जिहां दोस्तों लेकिन अगर कोई एशी बात है कि आप एशी रिस्ता नहीं तोड़ सकते हैं आपकी बहुत करीबी लोग है यानि कि आपका भाई है आपका बहन है या फिर आपके शिसलाल पक्ष के कोई भी व्यक्ति ही क्यों ना हो जिहां दोस्त आपकी पतनी अगर आप शेद दूर नहीं जा रही है तो दोसों आप इतना तो कर ही शक्ते हैं कि आप इनसे बात भी करना बन कर दें। बात नहीं करते हैं आपका दर्दर नहीं शमझते हैं आपके फिलिंग्स को ठेस पहुंचाते हैं यह के हैं तो आपको मान शमान नहीं देते हैं तो दोस्तों ऐसे लोगों से आपको कुछ करना नहीं है शिर्फ आपको इन से दूरी बना कर रखनी है जियां दोस्तों बात सित दोसों बगवान श्रदेव आपके शाथ है और आपका कल्यान करने के लिए आपके सभी कारियों में शुब्धा दिनायन के लिए बगवान श्रदेव आपके कारियों में आपके शाथ रहते हैं जे दोस्तों बिल्कुल यह आप शच्चे मन्से जिस परकार बगवान श्रदे है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब किजिएगा शाथी बेल आइकन को प्रेश करकी और परश्लेट किर दिएगा जे दोस्तों इससे हमारी आने वाली वीडियो आप तो सबसे पहले पहुंचेंगी धन्यवाद